Bihar board के मैट्रिक और इंटर परीक्षा पे बिल्कुल शिक्षा मंत्री का बयान आ चुका है। आइए पहले सुनते हैं कि शिक्षा मंत्री ने क्या कहा, उसके बाद और महत्वपूर्ण कुछ खबर की चर्चा करेंगे।
तो एक बार फिर से बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। मैट्रिक और इंटर की परीक्षा के शेड्यूल में कोई बदलाव नहीं किया गया है। जो वक्त तय किया गया था, जो समय तय किया गया था, उसी तय समय पर मैट्रिक और इंटर की परीक्षाएं होंगी। एक फरवरी से इंटर की परीक्षा शुरू की जाएगी और आपको बता दें कि इंटर के बाद मैट्रिक की परीक्षा होगी।
सरकार की मंशा है, चाहती है सरकार कि परीक्षाएं या नियोजन समय से हों, इसलिए अभी तक तो इनको रोकने का या स्थगित करने का कोई विचार नहीं है। जोखिम भी उठाकर कोरोना काल में इस प्रक्रिया को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन अगर जो नियोजन प्राधिकार है उनकी तरफ से या फिर कोरोना की स्थिति अनियंत्रित हो गई तो उन परिस्थितियों के बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है।
तो जैसा कि आपने सुना कि शिक्षा मंत्री ने क्या कहा कि मैट्रिक और इंटर की परीक्षा बिल्कुल तय समय पे होगा, अर्थात कि ये तो हम लोग पहले से हम लोग जानते थे कि इसमें कोई भी बदलाव नहीं होगा, इसमें नया खबर नहीं है क्योंकि हम लोग पहले से चर्चा कर रहे थे कि यहाँ पे इतना तैयारी जो है परीक्षा केंद्र का हो चुका है, तो इसमें जो है भले ही कोरोना कितना भी ज़्यादा बढ़ ले लेकिन उससे परीक्षा पे कोई प्रभाव नहीं पड़ने जा रहा है। अब बात है कि अब आप क्या कर सकते हैं। देखिए हम लोग का कुछ मांग था, इस मांग में हम लोग कहीं नहीं कहते कि परीक्षा रद्द किया जाए या परीक्षा का डेट बढ़ाया जाए। हम लोग सिंपल सा बात यही कहते कि भाई ठीक है, हम लोग परीक्षा देने जाएंगे, बिहार बोर्ड के सभी विद्यार्थी परीक्षा देने जाएंगे, वो टीका भी लेकर जाएंगे, आपका जो भी कोविड का प्रोटोकॉल है, जो भी निर्देश है, उन सभी का पालन करेंगे, लेकिन इसके बावजूद अगर कोरोना से संक्रमित हो जाते हैं तो उसका जिम्मेदारी बिहार बोर्ड को लेना चाहिए, बिहार के शिक्षा मंत्री को लेना चाहिए और बदले में उन्हें कुछ मुआवजा तय करना चाहिए कि हाँ ठीक है, आप इससे क्या होगा कि बिहार बोर्ड के जो भी परीक्षार्थी हैं वो बिल्कुल निश्चिंत से, उनके मन में कोई भी डर नहीं रहेगा और बिल्कुल वो भयमुक्त होकर के चलिए ठीक है हम जा रहे हैं परीक्षा देने। और जब तक दिमाग भयमुक्त नहीं होगा कोरोना जैसे महामारी से, तब तक परीक्षा पे कोई कैसे कॉन्सेंट्रेट करके अपना पेपर लिख सकता है। हम लोग का सिंपल सा प्रमुख मांग यही था कि हम आपके सभी नियम का पालन करने के बावजूद भी अगर कोई छात्र छात्रा कोरोना से संक्रमित होता है तो उसके लिए कुछ मुआवजा का व्यवस्था किया जाए और उसके लिए उसका रिजल्ट बिना परीक्षा का बनाया जाए। बस सिंपल सा ये मांग था जो जरूरी है। लेकिन इसके बारे में देखिए शिक्षा मंत्री और बिहार बोर्ड की तरफ से कोई बयान नहीं आया है, अर्थात कि अब समझिए कोई भी आपका मांग पूरा होने नहीं जा रहा है, आपको निश्चिंत होकर तैयारी करना है, क्योंकि यहां पे देखिए तमाम नोटिफिकेशन आया है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की तरफ से कि बिल्कुल आपके समय पे परीक्षा होगा। तो आज के इस पूरे वीडियो की मैं आपको सारांश बता दूं तो आपको अपनी तैयारी जारी रखना है, परीक्षा का डेट नहीं बढ़ने जा रहा है और हम लोग का मांग भी नहीं था कि आप परीक्षा का डेट बढ़ाइए या परीक्षा का रद्द कीजिए। हम लोग का सिंपल सा मांग था कि जो भी परीक्षार्थी परीक्षा में सम्मिलित होंगे, सभी नियम का पालन करने के बावजूद अगर कोरोना पॉजिटिव पाए जाते हैं तो उनके लिए सरकार कुछ मुआवजा दे, और सिंपल सा मांग था, लेकिन ये भी मांग आपका पूरा नहीं होगा। बिहार बोर्ड और बिहार के शिक्षा मंत्री की तरफ से इस पर कोई भी बयान जारी नहीं किया गया है। तो कुछ ऐसा ही है हमारा बिहार का शिक्षा विभाग और अपना बिहार बोर्ड, क्योंकि देखिए देश में कुछ ऐसा ही होता है। देश में आप देखेंगे तो आपको खुद विरोधाभास की स्थिति दिखाई देगा। अगर चुनाव पड़ता है तो वहां से कोरोना भगा दिया जाता है, वहां पे लोगों को टांग से टांग टांग कर निकाला जाता है कि चलिए वोट दीजिए, हमको जिताइए, वहां से कोरोना गायब हो जाता है। अगर आप कहीं पे देखेंगे परीक्षा हुआ मैट्रिक इंटर का, वहां से भी कोरोना गायब हुआ, छात्रों को टांग टांग कर ले जाया जाएगा, चलिए आप परीक्षा दीजिए, अच्छा में आपको कुछ नहीं होगा। अच्छा वहीं देखिए दूसरी तरफ अगर आप कोचिंग जा रहे हैं तो आपको कोरोना हो गया, बिना तैयारी का परीक्षा दीजिए। अगर आप स्कूल जा रहे हैं तो आपको कोरोना हो जाएगा। अगर आप अपना कोई काम करने के लिए घर से बाहर निकल गए तो कोरोना हो गया, वोट देने के लिए निकल रहे हैं कोरोना नहीं होगा। ये है हमारा देश का वर्तमान व्यवस्था और कुछ वर्तमान नियम, जिसमें लोग कोरोना पे भी संदेह उठा रहे हैं कि पता नहीं कोरोना जैसा कोई महामारी है कि नहीं। आप खुद देख रहे हैं कि चुनाव में कोरोना गायब, परीक्षा में कोरोना गायब, लेकिन स्कूल कॉलेज में कोरोना बैठ गया है। वहीं नौकरी का जो परीक्षा है जैसे रेलवे एसएससी बैंकिंग, उसमें कोरोना चल जाता है। बाकी जहां पे अर्थात कि सरकार देखिए कोरोना को अपने हिसाब से ट्रीट करता है, जहां से सरकार को कुछ फायदा है वहां से कोरोना गायब करा दिया जाता है, जहां से सरकार को लॉस होने जा रहा है वहां पर कोरोना को पकड़कर बैठा दिया जाता है कि यहीं पे कोरोना है। वर्तमान स्थिति है, बट इसमें अब कुछ नहीं किया जा सकता है। ऐसा ही वर्तमान सरकार और वर्तमान सरकार की ऐसी ही नीति है। तो आपको अपना तैयारी बिल्कुल जोर शोर से करना है और अब आपको सरकार कोई भी रिस्क नहीं लेने जा रहा है, ना ही बिहार बोर्ड। आप संक्रमित होते हैं तो उसकी जिम्मेदारी आपको है। बस मैं एक ही लाइन कहूंगा कि जैसे हम लोग बस में या कहीं पर और यात्रा करते हैं और बस में क्या लिखा रहता है कि यात्री अपने सामान की रक्षा स्वयं करें, वैसे ही बिहार का शिक्षा विभाग और बिहार बोर्ड कह चुका है कि परीक्षार्थी कोरोना संक्रमण से अपनी रक्षा स्वयं करें। तो आपको अपने से जो भी व्यवस्था है, जो भी मास्क सैनिटाइजर, उसकी व्यवस्था करके और फिर परीक्षा देने जाना है, ताकि आप संक्रमण से बचे रहें और आपका परीक्षा भी शानदार बीते। आप सभी छात्र छात्राओं का स्वास्थ्य हमेशा अच्छा रहे, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ, और उसके साथ साथ आप सभी का बोर्ड परीक्षा में बिल्कुल शानदार परफॉर्मेंस हो और आपके जितना उम्मीद है उससे ज्यादा रिजल्ट आए, इन सभी शुभकामनाओं के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।